तो एलेक्टिर नमबर 11 है कैपैसिटर सीरीज का और यहां पे हम लोग polar molecules in an electric field पढ़ेंगे ठीक है तो अगर कोई material है that is made up of polar molecules उसको अगर और एलेक्टिफ फिल में रखेंगे तो क्या होगा है ना तो polar molecule मतलब क्या तो सपोज यह कोई molecule है और इसका positive charge का जो center है और negative charge का center है वो coincide नहीं कर रहा है तो इसको polar molecule बोलते है ठीक है और non polar molecule में positive charge का center center of positive charge और center of negative charge क्या होता है कोइंसाइट करता है ठीक है तो पोलर मॉलिक्यूल में आपका सेंटर ओफ पॉजिटिव और सेंटर ओफ नेगटिव चाहिज कोइंसाइट नहीं करता है एक्जामपल आप देख लो जैसे एनो है न डिफरेंट एलेक्ट्र नेगटिविटी का रहेगा तो यहां पर अफकोर यहां पर बोल सकते है एन के पास स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज है और वो के पास स्लाइटली नेगटिव चार्ज है तो डाइपोल मॉमेंट आपका इस तरफ है ठीक है तो एनो में डाइपोल मॉमेंट इस तरफ है ऐसा कुछ है अगर आप एक सैंपल इमेजिन करो सैं किसी का ओरिंटेशन ऐसा है किसी का ओरिंटेशन ऐसा है समझ मैं यह बात ठीक है न तो ऐसे करके basically अब मैं को एन और ओ लिखने के ज़रूरत नहीं है मैं किसी भी molecule की बात कर रहा होगर तो मैं सिफ एरो रहा करूँगा आपसे है न ठीक है हर एरो क्या बताएगा उस molecule का डैपोल मोमेंट तो कोई भी सैंपल ले लो आप non-polar molecules का तो polar molecules माता हर molecule के पास आपके पास हर molecule का खुद का electric dipole moment होगा ठीक है और वो लोग किसी भी direction में क्यों है क्योंकि random agitation के कारण random thermal agitation के कारण कोई prefer direction मतलब कोई भी direction लोग prefer नहीं करेंगे न ठीक है तो यहाँ पे यह कोई sample है of polar molecules जिनका आप देख सकते हो dipole का जो orientation है random है due to thermal motion है न ओके अब यहाँ पे अगर आप कोई भी volume उठाओ ठीक है यहाँ देखना कोई small volume उठाओ सब्सक्राइब कोई small volume उठा रहे हो आप तो इस sample का कोई small volume जैसे 1 mm cube उठा रहे हो अब 1 mm cube हमारे लिए तो बहुत च्छोटा part है लेकिन 1 mm cube में अगर molecules की बात करें तो इतने region में बहुत सारे molecules fit हो जाएंगे 10 की power 11 उस order के है ना तो 10 की power 11 मतलब 1 के बाद 11 0s ठीक है उतने सारे यहाँ पे molecules इस volume में हड जाएंगे fit हो जाएंगे और हर molecule का dipole moment का orientation random है तो net dipole moment of all the molecules चो इस volume में present है उनका वेक्टर सम करेंगे तो 0 आएगा क्योंकि कोई भी प्रिफर्ड डिरेक्शन नहीं है random thermal radiation का राण कोई भी डिरेक्शन प्रिफर्ड नहीं किया रहा है ना ठीक है basically arrows जो है randomly oriented है और किसी भी small volume में बहुत सारे arrows रहेंगे क्योंकि molecules बहुत छोटे होते हैं तो हम लोग बहुत सकते हैं कि इसका net dipole moment क्या है तो इसने volume में around 10 की power 11 molecules आ जाएंगे ठीक है तो हम लोग बहुत सकते हैं कि net dipole moment अब यहां पर तो में 2-3 arrows जिखाया हो है ना वैसे बहुत सारे 10 की power 11 arrows आएंगे ना और सब random thermal agitation के कारण sub orientation ऐसा रहेगा जैसे कि पूरे का dipole moment net dipole moment 0 हो जाए ठीक है तो net electric dipole moment यह electric dipole moment है ना net electric dipole moment इस जीरो कारण क्या है टूटो रैंडम thermal agitation ठीक है ओके तो net development 0 हो गया है अब अगर इस substance को हम लोग किसी electric field में रखे ठीक है इस substance को already यहाँ पर electric field है इस region में malo electric field है इस electric field में अगर इस substance को रखेंगे तो क्या होगा तो basically मैं यहाँ पर substance को draw कर रहा हूं को यहां पर एल्यक्टिक फिल्ड है यह वाला लेस्कों में डौ मेंडोल निकारों में है बाइक टॉकरों एक होpal लेFitर क्रेंगा है दॉकर्थ डाइपुल पे टर्क लगाए determinism के Κरन डायपोल पे बीखरोसी ही, माल ले टीए उनिफॉर्म है, तो बीखरोसी वालो फ़़नुला यूस कर सकते हम लोग तो जो डायपोल सब के सब पहले रैमनम थे ना, अब उसमें कुछ डायपोल जोगे, कुछ के बहुत सरे डायपोज जोगे, और टीउ Пр onset हो जाएंगे ठीक है तो more or less तो बहुत कम ही होंगे जो उल्टा-पूल्टा होंगे अधिकतर जो अब देख सकतो एक्स के लोग औरियंट होगा है ठीक है तो यहाँ पर लेकिन alignment जो है complete नहीं है यह perfect नहीं है क्योंकि thermal motion तो अभी भी है molecule के पास thermal motion कभी perfect alignment होने नहीं देगा ठी thermal motion है आप temperature decrease करोगा तो alignment बढ़ता जाएगा है ना तो यहाँ पर आप देख सकतो अगर अब इस sample का इस sample में 1 mm3 volume low गया उसका dipole moment 0 नहीं आएगा ठीक है इसका आप कोई portion लोगा तो उसका dipole moment 0 नहीं आएगा है ना तो इसका आप कोई portion लो इसका dipole moment जो होगा electric dipole moment यह 0 नही होगा ठीक है तो पहले जोची 0 थी अब electric field लगने के कारण dipole में torque लगने के कारण इनका alignment होने कारण भले perfect alignment नहीं है due to thermal motion ठीक है लेकिन more or less अब देखोगे तो अधिकतर लोग जो है इस direction में electric field के लोग खुद को गुमा चुके है ना यह थोड़ा बहुत angle पे है ना तो यह महाँ पे हम लोग यह बोलते है कि dipole moment यहाँ पे induce हो गया है ठीक है यह charge induce हो गया है है ना ओके dipole moment induce नहीं चार्ज induce हो गया है ठीक है अब charge induce हो गया मतलब के है उसके लिए पहले समझो इस substance को मैं ऐसे draw कर रहू हूँ ठीक है तो पहले तो कोई charges वो नहीं थे dipole है ना मतलब dipole है individual atom molecules के पास है लेकिन net dipole moment किसी volume का क्या था जिरो था लेकिन जैसे अपने electric field लगा दिया तो dipole ऐसे orient हो जाएंगे है ना तो आप देखोगे तो left end mostly negative मतलब ऐसा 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 अगर मैं perfect alignment का diagram बना के दिखाऊ तो ऐसा होगा है ना तो basically आप इसको अगर ऐसे डलो करूः म Inner चींद bit्षटिव नेगेटिव पोसिट्व नेगेटिव पोसिट्य नेगेटिव पोसिट्व नेगेटिव पवसिट्व नेगेटिव नेगेटिव ने तो effectively आपको यहाँ पर दिखेगा की left end negative है JUST यह बीच में negative positive मिल मिल के cancel out हो गए ऐसा कुछ आप इसको imagine कर सकते हो तो यह effectively आप कोई जो material था non-polar substance से बना हुआ material इसको बोच सकते हो in the presence of an electric field external electric field को you not बोल देते हैं ठीक है material के अंदर जो है एक end में negative charges आ गए है induced हो गए और एक end में positive charge induced हो गए ठीक है और इसके कारण material का खुद का electric field इस तरफ होगा तो जो charges induced हुए है उसके कारण जो electric field आता है उसको electric field दूट पोलराईजेशन बोलते हैं ठीक है induced charges कारण जो electric field आता है उसको क्या बोलते है electric field दूट पोलराईजेशन तो polar molecules वाले polar molecules से बना हुआ कोई स्प्स्टेंस है उसमें यह चीज दुआ पहले से डाइपोल्स प्रेजन्ट थे और डाइपोल्स जो है रियोरेंट किये इंदा प्रेंस ओफ एक्षन एलेक्टिक फिल्ड ठीक है रियोरेंटेशन जो है परफेक्ट नहीं उपाई जो जो थर्मल रंडम मोशन लेकिन मोर और लेस आपको पता चल गया कि डैपोल जो है उस तरफ मतलब इसकी पास नेट डैपोल मोमेट उस में डैपोल मोमेट क्रेट हुआ है यहान एलेक्टिक फिल्ड इस तरफ है उस तरफ में इसका डैपोल मोमेट आया होगा ठीक है तो एलेक्टिक डैपोल मोमेट अगर इस तरफ है तो यह एंड नेगटिव हो गया है तो वही वैसा ही में यहां पर दिखाया हो एक एक पॉस मोलते वह आगे लेक्चर में पढ़ेंगे थीक हैं तो आप Newton ऱॉन पोलर मॉलेक्वी से बना हुआ किसी सबस्चेंस को रखे किसी this अ क्या हुआ वो देखें अब नोन पोलर मोलेक्वीक वे से बना हुआ सब्सटेंस को देखते हैं थीक है आप कुछ भूल रहे हो इमानदारी से बताना करना है नहीं करना करना है करना है करो ना भई यह क्यों नहीं कर रहे हैं